दोस्तों स्वागत है आप सभी का आज के स्लोग में मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर महेंद्र और आज है 27 अगस 2022 और कल है 28 सकस कल मेरी है नीट पीजी की काउंसलिंग 2022 की और कल जैपूर जाना है इसके लिए मुझे काउंसलिंग का मेरा सेकंड राउंड है और फस्ट राउंड में मुझे जो चाहिए था मुझे निकल रहे हैं आगया है नवीन बस पर छोड़ने के लिए मिलता हूं मैं बस टेंट पर ही हम लोग अभी गर से निकल रहे है आगया है नवीन बस पर छोड़ने के लिए मिरको तो यह बस आ चुकी है मेरी गों के वापस एसी रोड़ पर आगी जा मैं खड़ा हूं और फिर निकलेंगे जैपूर के लिए बस पूर देश से तयार हो बस आ चुके मेरी सामने ही खड़ी है बस मैं आपको दिखा दिये कैसी है अभी यह सुबह लगबग मुझे 6-7 बजे पहुंचाएगी जैपूर और फिर महां से होटल वगएर लूँगा मैं कहा जाता हूं क्या है कल की जर्णी कैसी जाएगी वह मैं आपको कल अपडेट कर दोस्तों फाइनली स्लीपर में बैठ चुका हूं मैं जीता हूं आप से कल अभी तो कुछ दिखनी रहा है इसमें स्वागता दोस्तों आपका फिर से इस व्लोग में और अभी बजरी सुबह की सारेच है और हम पहुंच चुके है रूम में कुछ ऐसा है हमारा रूम हम तीन लोग साती है कुछ बाहर से ऐसा सीने बहुत खुबसूरत लग रहा है जायपूर अब बजरी यह साड़े दस और मैं निकल चुका हूं कांस्लिंग के लिए 11 बज़े कांस्लिंग है मेरी तो अभी बजरी यह शाम की साड़ेच है और मैं वापस जा रहा हूं जहां पर मेरी कांस्लिंग चलते थी सुबह मेरा नमबर नहीं आया था शाद अभी आजा अभी एक रिंड़ा बचा है कांस्लिंग को और यह है मेरा दोस्त प्रमीड सिंग और इसको ओबी जी गाई नहीं मिल चुकी है मतल स्त्री रोग के विसे शक्या अभी गाई नहीं कॉलेज और अब आज नहीं होता तो कल कांस्लिंग है फिर कल 29 को सुबह 8 बजे मेरी कांस्लिंग फिर स्टार्ट मेलते हैं फिर कल अब आध को को तो दोस्तोर आज को कुछ ऐसा लिख रहा है होटल से न जारा है मॉर्णिंग दोस्तों तो आज है 29-10-2022 मेरी काउंसलिंग जो 28 को होने 29 को पॉस्पन होगी हो दिन आज रुका फाइनले भी साथ बज रहे हो और मैं काउंसलिंग के लिए निकल रहा हूं और होफुली थोड़ी देर मेरा निपड़ जाएगा बता बड़ जाएगा जो मुझे चाहिए हो मुझे मिल रहा है और बतात 2135 मीना शर्मा एपसेंट 2136 तो अभी बहुत बुरा हाल हो चुका मेरा इट्स बिन मोर दन इलेन आर्स सुपर सारे साथ बजा आया और अभी शाम की आठ बज चुकी है मेरे को मुझे जो ब्रांच चाहिए थी पीजी के लिए और मुझे नहीं मिली है कोई मतलब मुझे अब मैं निकलू हुआ यहां से वापस हुद्यपूर के लिए इस व्लोग को शायद बस पर कंटीनी को रहे आपर कलकरजा के खतम करेंगा तो अभी हमारी बस है तस बजे और हम आया है खाना खाने के लिए आधे कंटे में बस आने वाली है और फाइनल डिनर करके हम लोग तुशार और आशिर तुशार नया एड़ वाज इस लोग में करते पिस लोग में